जय हिंद दोस्तों, my name is Kritika Sahu. Ghatnachakra history की सीरीज़ में आज हम कवर करेंगे Gupta and post Gupta age. Questions and answers deal करने के पहले हम कुछ फैक्ट्स के ऊपर चर्चा करते हैं। So let's get started. Gupta empire ने इंडिया के ऊपर 275 साल तक राज किया था, अप्रॉक्सीमेटली 275 ईयर्स तक। एंड कोइंसिडेंटली गुप्ता एम्पायर की जो स्टैब्लिशमेंट हुई थी वो 275 एडी से ही स्टार्ट होती है। 275 एडी को श्री गुप्त नामक एक किंग थे, ओके, जिन्होंने गुप्ता एम्पायर का श्री गणेश किया था। तो आप that way remember कर सकते हैं, 275 साल राज किया था, so 275 will be the start age. Shri Ganesh start होता है, राइट? सो श्री गणेश से हम याद कर सकते हैं Shri Gupta. Shri Gupta was the founder of Gupta dynasty, जिन्होंने टाइटल अज्यूम किया था महाराजा। इसके बाद आए थे घटोत्कच गुप्त, जिनका भी टाइटल महाराजा था। पर अगर हम गुप्ता डायनेस्टी के पहले पावरफुल किंग की बात करेंगे तो उनमें नाम आता है चंद्रगुप्त वन का। Chandragupta one was the first powerful king Gupta dynasty के, जिनका टाइम पीरियड स्टार्ट होता है 319 एडी से 334 एडी के बीच तक। क्योंकि ये पहले पावरफुल किंग थे इसलिए ऐसा माना जाता है कि गुप्ता एरा जो स्टार्ट हुआ था वो 319 एडी से हुआ था। सो, अब हमको दोनों डेट याद रखनी है, 275 एडी जहाँ से श्रीगुप्त ने फाउंडेशन स्टोन रखा था गुप्ता डायनेस्टी का, बट पहले पावरफुल किंग कौन थे? चंद्रगुप्त वन, 319 एडी से जिसकी शुरुआत होती है। चंद्रगुप्त वन ने टाइटल अज्यूम किया था महाराजा धीराज, एज वेल एज इनकी शादी हुई थी लिच्छावी प्रिंसेस जिनका नाम था कुमार देवी। चंद्रगुप्त वन के बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट किंग है समुद्रगुप्त, जिनका टाइमलाइन था 335 एडी से 380 एडी के बीच में। देखिए जो समुद्रगुप्त थे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट किंग माने जाते हैं गुप्ता एम्पायर के, जिन्होंने गुप्ता एम्पायर के टेरिटोरियल एक्सपेंशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। अगर हम गुप्ता एम्पायर की बात करें तो ये जो तीनों शेड्स ऑफ ब्लू हैं यहाँ से ये पूरा ये आता है गुप्ता एम्पायर के अंडर पे। बट जो एक्सपेंशन हुआ था देखिए समुद्र चंद्रगुप्त वन के दौरान सिर्फ यहाँ तक था गुप्ता एम्पायर, बट जैसे समुद्रगुप्त के अंडर एक्सपेंशन हुआ ये पूरा पर्पल जो रीजन है ये पूरा समुद्रगुप्त के अंडर हुआ था। एंड ये जो वेस्टर्न पार्ट है ये गुप्ता एम्पायर के अंडर आया चंद्रगुप्त टू के टाइम पे। वापस आते हैं समुद्रगुप्त के डिटेल्स की तरफ। समुद्रगुप्त के चार टाइटल्स थे, ओके। पहला था सर्वराज ओछेता, दूसरा है कविराज, तीसरा है विक्रमंका एंड चौथा है पृथ्वयामा प्रतिरथा। ये चारों टाइटल थे समुद्रगुप्त के। इसके अलावा कुछ डिटेल्स देख लेते हैं इनके बारे में। देखिए जो हिस्टोरियन थे A V Smith, A V Smith ने समुद्रगुप्त को नेपोलियन ऑफ इंडिया या नेपोलियन ऑफ एंशिएंट इंडिया भी बोला था। जब इन्होंने साउथ इंडिया की तरफ जो कैंपेन किया था मिलिट्री एक्सपेंशन का, तो उनके जो कमांडर इन चीफ थे उनका नाम था वीरसेन।
इनके मिनिस्टर थे जिनका नाम था वासुबंधु। वासुबंधु जो थे वो एक बुद्धिस्ट स्कॉलर थे। समुद्रगुप्त जो हैं ये एक विष्णु डिवोटी थे। एंड इन्होंने जो इन्होंने जो Ceylon Ceylon is basically present day Sri Lanka Sri Lanka के किंग थे जिनका नाम था मेघवर्मन। मेघवर्मन को समुद्रगुप्त ने परमिट किया था कि वो बौद्ध गया में एक मॉनेस्ट्री बिल्ड करें। ये कुछ डिटेल्स हैं इनके बारे में, ये आप ध्यान रखिएगा। अगले किंग है चंद्रगुप्त टू, जिनका टाइमलाइन है 380 से 412 एडी के बीच का। देखिए चंद्रगुप्त टू को हम जो नाम से जानते थे वो थे विक्रमादित्य, देवराज, देवगुप्त एंड देवश्री। एंड इन्होंने जो टाइटल अज्यूम किया था, he was the first Gupta king जिन्होंने टाइटल अज्यूम किया था परम भागवत का। देखिए चंद्रगुप्त टू जो कि विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाते थे, जाने जाते थे, इनके ही कोर्ट के अंदर थे नौ रत्न, नाइन जेम्स की आपने नाम सुना होगा, नवरत्न। इन इन नवरत्न के नाम हम आगे पढ़ने वाले हैं। इन्हीं के कोर्ट में, इन्हीं के रेन के दौरान जो चाइनीज ट्रैवलर थे फायान, इन्होंने इंडिया विजिट किया था and he stayed in his court for eleven years. He was a Vishnu devotee and Chandragupta two was the first Gupta ruler जिन्होंने सिल्वर कॉइन रूपाका स्टार्ट किया था। इस मैप को अगर फिर से देखते हैं तो ये जो पूरा रीजन था ये समुद्रगुप्त के समय पे गुप्ता एम्पायर का पार्ट हो चुका था। मगर ये जो रीजन देख रहे हैं ये वाला, इसको बोलते थे वे, वेस्टर्न क्षत्रप रीजन। ये उस समय पे साका किंग के अंडर आया करता था। इस रीजन के अंदर हम इंक्लूड कर सकते हैं गुजरात को, राजस्थान एंड जो एमपी का जो मालवा वाला रीजन है ना, वो इसका पार्ट हुआ करता था। सो ड्यूरिंग समुद्रगुप्त ये पार्ट अभी भी साका किंग के अंदर था। बट चंद्रगुप्त टू ने, देखिए अगर ये वाला रीजन देखेंगे तो ये वकाटका किंगडम के अंडर आता है। तो जो समुद्रगुप्त टू थे ये वकाटका किंग जो प्रवरसेन थे, प्रवरसेन वन, इनके साथ में अलायंस किया था, इनके इनको मिलके फिर फाइनली साका को हराया था। एंड क्योंकि इनके इनको विक्रमादित्य एंड साका, अगर आपको विक्रम संवाद याद होगा पिछले चैप्टर से, तो साका किंग को इस इसी दौरान हराने के बाद में इन्होंने विक्रम संवात वाले कैलेंडर की शुरुआत की थी एंड इसी समय पे इन्होंने फर्स्ट सिल्वर कॉइन्स भी स्टार्ट किया था। और जैसे कि गुप्ता एरा को, गुप्ता पीरियड को एंशिएंट इंडिया का गोल्डन पीरियड भी बोला जाता है because of the art and literature and because of that Chandragupta two के समय पे बहुत सारे अजंता एंड एलोरा की बहुत सारी पेंटिंग्स इनके टाइम पे बनाई गई थी। अगले रूलर हैं कुमार गुप्त वन, 413 एडी से 455 एडी के बीच में। इन्होंने टाइटल लिया था Mahendraditya and Shankaraditya and he was the founder of Nalanda university. Nalanda university इनके समय पे बनी थी।
नेक्स्ट है, आप इन्हें गुप्ता डायनेस्टी के लास्ट पावरफुल किंग भी बोल सकते हैं। इनका नाम था सकंद गुप्त। टाइम पीरियड था 455 एडी से 467 एडी के बीच में। टाइटल कौन से थे इनके? विक्रमादित्य एंड कर्मादित्य। देखिए, आपको सकंद गुप्त के बारे में ये याद रहना चाहिए कि इनके ही रेन में हुन्स ने फर्स्ट टाइम इंडिया पे अटैक किया था and on the first attack he was badly defeated by the army of Skanda Gupta. इन्होंने हुन्स को फर्स्ट टाइम बहुत बुरी तरीके से हराया था एंड जो हुन्स का सेकेंड अटैक हुआ था वो भी सकंद गुप्त के ही दौरान हुआ था। देखिए, अगर टेरिटोरियल एक्सपेंशन देखें गुप्ता एम्पायर का तो 375 एडी, 375 एडी कब तक होगा? अम, समुद्रगुप्त के टाइम तक। समुद्रगुप्त के टाइम तक ये पूरा एम्पायर था गुप्ता डायनेस्टी के अंडर। एंड बाय 450, 450 एडी ये पूरा एक्सटेंड हो गया। देखिए, अगर आप नोटिस करेंगे वकाटका का जो किंगडम थी वो वैसे ही थी, गुप्ताज ने वकाटका पे अटैक नहीं किया था। रीज़न बीइंग कि पहले, पहली बात तो इनके बीच में फ्रेंडशिप अलायंस भी था एंड लेटर ऑन जब ये वेस्टर्न छत्रप, छत्रप वाला पार्ट जब हमने जीत लिया था उसके बाद में इन दोनों के बीच में गुप्ताज एंड वकाटका के बीच में मैरिज अलायंस भी देखने को मिला है। इसलिए हमने गुप्ताज ने कभी भी वकाटका पे अटैक नहीं किया था। एंड इस मैप को अगर देखें, इसमें बेसिकली मुझे बस दो चीज़ें दिखानी है। एक तो ये ताम्रलिप्ता, ताम्रलिप्ति भी बोलते हैं इसको, ताम्रलिप्ति, एंड दूसरा है भारूकच्छ, ये वाला रीजन, एंड ये ताम्रलिप्ति। ये बेसिकली जब इंटरनेशनल ट्रेड हुआ करते थे, यहाँ से सामान जाना या आना, तो ये दोनों जो पोर्ट्स थे यहाँ से मेजरली हम सामान को आया, ये बेसिकली इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट हम इस वाले पोर्ट से किया करते थे। ये है ताम्रलिप्ति एंड ये है भारू कच्छ। अब हम विक्रमादित्य that is Chandragupta to के जो कोर्ट में नवरत्न थे उनके नाम अलॉन्ग विद their professions देखते हैं। पहले थे Shanku, he was an architect. Amar Singh जो कि लेक्सिकोग्राफर थे। लेक्सिकोग्राफर बेसिकली जो शब्दकोश लिखते हैं, डिक्शनरी लिखने वालों को बोलते हैं। Vararuchi, he was a grammarian. Then थे Shapnak, Shapnak was an astrologer. Ghatakarpara, Ghatakarpara was a diplomat. Vetal Bhatta, Vikram Vetal एक सीरीज आया करती थी बचपन में, आप अगर आपको याद होगी तो, तो वो ये विक्रम वेताल इन्हीं इन्हीं से रिलेटेड है, Vikramaditya and Betal. So Betal Bhatt was a, he was a magician. Then है कालिदास, कालिदास जो बहुत ही फेमस पोएट हैं, उन्होंने मेघदूतम या फिर अग-, अगर आप बात करें अभि, अभिज्ञान शकुंतलम, इस जैसी बहुत सारे फेमस पोएम्स लिखी थी। तो जो कालिदास थे वो विक्रमादित्य के कोर्ट में ही थे and he was one of the Navratna. Then थे Dhanvantari, Dhanvantari was a physician. And थे Varahamihira, Varahamihira was an astronomer. अच्छा, अब इसे याद कैसे करेंगे? देखिए, मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी बताती हूँ, उस स्टोरी को अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपको नाम याद करने में आसानी हो जाएगी। मैं डिस्क्लेमर दे देना चाहती हूँ कि जो मैं नाम यहाँ यूज़ कर रही हूँ, this is only for the purpose of giving you the tricks, I do not want to hurt anyone's feeling. देखिए, तीन बिजनेस पार्टनर थे, Shan, Amar and Ruchi. Shan, Amar and Ruchi तीन बिजनेस पार्टनर थे।
एक एस्ट्रोलॉजर ने उनको श्राप दे दिया जिसके कारण उनको बिजनेस में घाटा हुआ। शान, अमर एंड रुचि तीन एक बिजनेस पार्टनर थे तीनों, इनको एक एस्ट्रोलॉजर ने श्राप दिया जिसके कारण इनको बिजनेस में घाटा हो गया। इसकी रिकवरी के लिए इन, इनको तिजोरी का ताला खोलना पड़ा एंड काले धन में से हीरा को निकाल के उसे बेचना पड़ा। रिकवरी कैसे की इन्होंने? अपने तिजोरी का ताला खोला, वहाँ से काले धन में से एक हीरा निकाला, उस हीरे को बेच के इन्होंने घाटे की रिकवरी करी। तो देखिए, शान अमर एंड रुचि, शान से शान को, अमर सिंह एंड वारा रुचि, ठीक है। शाप या फिर श्राप से आ जाएगा शपनक, एंड देन घाटे से आएगा घाटा करपार, देन ताला विक्रम वेताल वाला ताला, ठीक है। उसके बाद काला से कालिदास, धन से धनवंतरी एंड हीरा वारा मीरा, वारा मीरा से हीरा आ जाएगा, ठीक है। स्टोरी याद रखिए, शान अमर एंड रुचि को एस्ट्रोलॉजर ने श्राप दिया जिसके कारण उनको बिजनेस में घाटा हुआ। रिकवरी के लिए उन्होंने तिजोरी का ताला खोला, काले धन में से हीरा निकाल के उसे बेचा। अब हम Gupta age and post Gupta age के क्वेश्चंस एंड आंसर्स देखते हैं जो कि घटना चक्र में दिए हुए हैं। पहला क्वेश्चन है गुप्ता डायनेस्टी रूल ड्यूरिंग। देखिए जो चारों ऑप्शन में से सबसे सबसे अप्रोप्रिएट होगा 319 से 500 एडी। जैसे कि हमने डिस्कस किया है, वैसे तो स्टार्ट होता है 275 से 550 के बीच में, बट 319 हम इसलिए कंसिडर करते हैं क्योंकि सबसे पहले जो पावरफुल किंग थे गुप्ता डायनेस्टी के, जिनका नाम था चंद्रगुप्त वन, उनका जो रूल था वो 319 एडी से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who of the following rulers had perform four Ashwamedha? Four Ashwamedha yajnas किसने परफॉर्म किया था? तो correct option would be Vakataka king Pravarasena one. Pravarasena one ने चार अश्वमेध यज, यजना की यजना परफॉर्म किया था। दो किसने किया था? हमने लास्ट चैप्टर में देखा है, पुष्यमित्र शुंग ने। एंड जो प्रवरसेन टू थे, जो प्रवरसेन टू थे, ही वॉज ऑल्सो फेमस, और वो किस लिए फेमस थे? लिटरेचर के लिए, and he wrote Setu Bandha. Next है, who is known as the Napoleon of India? ये हमने ऊपर अच्छे से डील किया है। आंसर है समुद्रगुप्त। किसके, किसने बोला था? हिस्टोरियन जिनका नाम था ए वी स्मिथ। इन्होंने एक बुक लिखा था जिसका नाम था अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया, जिसमें इन्होंने समुद्रगुप्त को नेपोलियन ऑफ इंडिया बोला था for his great military conquest. Napoleon of India. अगला क्वेश्चन है, who among the following Gupta kings had another name Devagupta? Devagupta किसका नाम था? Option number B Chandragupta two. देखिए as per Sanchi and Vakataka inscription Chandragupta two Vikramaditya को देवगुप्त के नाम से भी बुलाया गया था। इनके अदर नेम्स कौन से थे? देवराज एंड देवश्री। तो any name starts with Dev, वो कहाँ जाएगा? चंद्रगुप्त टू, विक्रमादित्य, उनको उनके दूसरे नाम थे। नेक्स्ट है first Gupta ruler to assume the title Param Bhagavat. इनका, इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त। देखिए अगर मैं आपको एक ट्रिक बताऊं, भागवत पुराण है, भागवत पुराण के अंदर समुद्र मंथन वाला जो चैप्टर है ना उसको उसको नरेट किया गया है। तो समुद्रगुप्त, समुद्र मंथन से आपको समुद्रगुप्त क्लिक होना चाहिए। एंड समुद्र मंथन कहाँ कहाँ पे नरेट किया गया है? भागवत पुराण में। तो उससे Param Bhagavat should be the title for Samudragupta, ऐसा आपको क्लिक हो जाएगा एग्जाम में। और इसकी जानकारी हमें कहाँ से मिली है? Copper plate inscription of Samudragupta from Nalanda and Gaya, जिसमें परम भागवत टाइटल मिला था समुद्रगुप्त को। So copper plate plate inscription of Samudragupta जो कि नालंदा और गया में हमको मिला है। देखिए यहाँ पे लिखा है, बट इस साल 2009 में जब ये क्वेश्चन पूछा गया था तो UPPCS ने इसको ऑप्शन नंबर सी सेलेक्ट किया था, बट एक्चुअल में करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी समुद्रगुप्त। 2015 में फिर पूछा गया सेम क्वेश्चन, बट इस समय पे करेक्ट ऑप्शन था Samudragupta, option number B. Next है Allahabad pillar inscription is associated with which one of the following. अगर हम इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन की बात करते हैं तो इसे बनाया गया था अशोका के द्वारा कौशाम्बी में। इनिशियली ये कौशाम्बी में लोकेटेड था, बट लेटर ऑन अकबर ने इसको मूव करके इलाहाबाद लेके आए और तब से इसको बोलते हैं इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन। इसमें वैसे तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी है, बट चार इंपॉर्टेंट लोगों की इन्फॉर्मेशन दी है इसमें। देखिए क्योंकि अशोका के द्वारा बनाया गया था तो अशोका से रिलेटेड कुछ ना कुछ होगा, तो अशोका अशोका का इंस्क्रिप्शन था जो कि ब्राह्मी स्क्रिप्ट में था। दूसरा है क्वींस एडिक्ट। क्वीन किसकी क्वीन थी? अशोका की जो वाइफ थी, अशोका के डेथ के बाद में whatever the charitable deed he has done, उनकी वाइफ जिनका नाम था करुवाकी, करुवाकी ने क्वींस एडिक्ट के थ्रू इलाहाबाद पिलर में ये सब चीज़ें एनग्रेव कराई थी। नेक्स्ट है प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति किसने लिखा था? ये समुद्रगुप्त के जो कोर्ट पोएट थे जिनका नाम था हरिसेन, हरिसेन के द्वारा लिखी गई है, संस्कृत लैंग्वेज में इसे लिखा गया था, ये आपको याद रखना है। तो ये प्रयाग प्रशस्ति भी इलाहाबाद पिलर का पार्ट है। इसके अलावा जब अकबर ने इनको मूव करके इलाहाबाद लाए तो उसमें इन्होंने क्या ऐड किया था? इन्होंने पर्शियन लैंग्वेज में ऐड किया था जहांगीर इंस्क्रिप्शन, जिसमें जहांगीर एंड बीरबल का नाम भी आता है। तो ये चारों चीज़ें इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन के पार्ट है। अब देखते हैं इससे रिलेटेड क्वेश्चंस एंड आंसर्स। देखिए तो अगर इस वाले क्वेश्चन का आंसर देखिए, इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन पे क्या क्या चीज़ें थी, तो option number C and D दोनों आएगा। अशोक के बारे में भी था एंड समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त किस में आएगा? प्रयाग प्रशस्ति के थ्रू हरिसेन ने लिखा था इनके बारे में। Okay, so option number C and D both will be the correct answer. The Ashoka pillar at Allahabad provides the information regarding the reign of Samudragupta through Prayag Prashasti. Prayag Prashasti tells, tells us about the uh, military campaign of option number B, Samudragupta. An inscription by which the following is found on the pillar containing Prayag Prashasti. तो ये था देखिए यहाँ पे तो इलाहाबाद या फिर, अ, इलाहाबाद पिलर का नाम या अशोका का नाम नहीं दिया गया है, बट अगर आपको याद होगा इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन में जो चौथा पार्ट था वो था जहांगीर इंस्क्रिप्शन, जो कि पर्सनल लैंग्वेज में लिखा गया था, इसलिए हम इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जहांगीर। इसको एक बार फिर रिवाइज कर लेते हैं। Prayag Prashasti is the name given to Allahabad pillar. It is an Ashokan pillar but had three four different inscription. पहला इंस्क्रिप्शन क्या है? Ashokan, Ashoka inscription in Brahmi script, ये पहला हुआ। दूसरा है queen edict regarding the charitable deed of Ashoka's wife, जिनका नाम था कारुवाकी। तीसरा क्या है? Samudragupta inscription written by Harisen, this was written in Sanskrit language and Brahmi script का यूज किया गया था। एंड चौथा जो है वो है Jahangir inscription in Persian language. Next question है which of the following inscription reveals information about silk weavers guild. इसका आंसर है दशपुर इंस्क्रिप्शन। देखिए जो मंदसौर है, मंदसौर या जिसको हम दसौर या दशपुर भी बोलते हैं, ये पड़ता है मालवा रीजन में, एमपी के पास में। ये इंस्क्रिप्शन किसके द्वारा बनाया गया था? अ, इन किंग है जो कि जिनका नाम है, he was an Aulikara king name Yashodharman. Yashodharman के द्वारा ये इंस्क्रिप्शन को बनवाया गया है एंड ये एक संस्कृत इंस्क्रिप्शन है from the period early six century से। ये मिला कहाँ पे था हमें? Archaeological site, village name Sudani Mandsaur से ये हमको मिला हुआ है। इसे बनाया किसने था? देखिए जो, अ, यशोधर्मन है, इसके पहले जो मंदसौर पे रूल करते थे उनका नाम था, अ, बंधु वर्मा। बंधु वर्मा कौन थे? बंधु वर्मा बेसिकली एक फ्यूडिटरी थे, अ, गुप्ता किंग कुमार गुप्त के अंदर। इनके जो कोर्ट में जो पोएट थे जिनका नाम था वत्स भक्ति, अ, वत्सभत्ती, वत्सभत्ती ने इस इंस्क्रिप्शन को लिखा था। बनवाया किसके द्वारा था? यशोधर्मन के द्वारा। लिखा किसने था? वत्सभत्ती ने। इसके अंदर तीन इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। एक तो, अ, रिकॉर्ड किया गया है victory of Yashodharman over Hun king Mihirakula. जो हुन के किंग थे मिहिर रकुला, इनके ऊपर जो विजय हुआ था यशोधर्मन का, इसकी जो गाथा है इस इंस्क्रिप्शन में लिखी हुई है। इसके साथ साथ सेकंड इन्फॉर्मेशन क्या लिखा गया था? सेकंड इन्फॉर्मेशन लिखा गया था कि जो भानु, अ, बंधुवर्मन है, Bandhuvarman is the feudatory of Gupta king Kumar Gupta one, इनके ये फ्यूडेटरी थे, ये भी इंफॉर्मेशन इस इंस्क्रिप्शन में मेंशन है। And third most important information जो कि इस क्वेश्चन से रिलेटेड है वो ये है कि एक टेम्पल है जो कि सूर्य देव को डेडिकेट किया हुआ था, ठीक है। A temple dedicated to Surya was constructed by, ये कंस्ट्रक्ट किसने किया था? सिल्क वीवर के जो गिल्ड थे, कहाँ से? दशपुर से। दशपुर में जो सिल्क वीवर गिल्ड थे उनके द्वारा बनाया हुआ ये सूर्य टेम्पल था, जिसको रेनोवेट भी इन्हीं गिल्ड के द्वारा किया गया था। इसके बारे में हमें ये डिटेल पता चलती है दशपुर इंस्क्रिप्शन से।
अगला क्वेश्चन है पृथ्याह प्रथनम वीर, पृथ्याह पृथ्वयाह प्रथनम वीर, ये टाइटल किसको दिया गया था? देखिए वैसे तो UPPCS ने इस क्वेश्चन को एक्सक्लूड कर दिया था क्योंकि इस नाम का टाइटल किसी भी किंग के द्वारा नहीं लिया गया था, बट इससे अगर मिलते जुलते की बात करें तो तेज राम शर्मा ने एक बुक लिखी थी जिस बुक का नाम था a political histories of empirical Guptas, जिसमें ये बताया गया था कि जो यश्व अश्वमेध यजना था समुद्रगुप्त के द्वारा जो किया गया था, इस इस यजना के बाद में, इस रिचुअल के बाद में ही अज्यूम्ड द टाइटल जो कि था पृथ्वयम प्रतिरथा। इस टाइटल को समुद्रगुप्त ने अज्यूम किया था अश्वमेध यजना के बाद। सो इससे मिलता जुलता टाइटल था, इसलिए for this particular question answer would be answer number A, but UPPCS ने इस क्वेश्चन को एक्सक्लूड कर दिया था। Next, the iron column located in the courtyard of Delhi's Quwwat ul Islam mosque is retention of, answer है बी चंद्र। देखिए यहाँ पे चंद्र बोल रहा है, इस इस आयरन पिलर में चंद्र, किंग चंद्र का नाम लिखा हुआ है एंड ऐसा माना जाता है कि इसे ये चंद्रगुप्त टू की बात कर रहे हैं। ये जो आयरन पिलर है इसका नाम है मेहरौली आयरन पिलर इंस्क्रिप्शन। ये कहाँ पे लोकेटेड है? दिल्ली में कुतुब मीनार के पास में ये लोकेटेड है। इसमें किंग का नाम मेंशन है चंद्र, जिसको हम हमें जिसे अज्यूम किया गया है कि ये चंद्रगुप्त टू की बात कर रहे हैं। According to the recognition the Mehrauli iron pillar was situated at, ये विष्णुगिरी नियर उदयगिरी हिल्स के पास सिचुएटेड है। टाइम पीरियड है विष्णुगुप्त टू अराउंड 410 एडी का। चंद्रगुप्त टू जो, टू जो कि लॉर्ड विष्णु के डिवोटी थे, उन्होंने इसको कंस्ट्रक्ट कराया था in respect of Lord Vishnu. Emblem bearer of Lord Vishnu Garuda was engraved on the apex of the pillar. Next question है, which dynasty was distracted the most by Huns invasion? ये हमने पहले पढ़ा है गुप्ता डायनेस्टी। एंड सबसे पहले आ, किसके अंडर इन्होंने अटैक किया था? स्कंद गुप्त के अंदर के रेन के समय पे। देखिए डिटेल यहाँ दी गई है। The first invasion of Hun took place during the reign of Skandagupta. Huns were defeated badly by him. Huns तो फर्स्ट वाले अटैक में तो बिल्कुल बुरी तरीके से हार गए थे, but the invasion was just like a raid and no immediate impact occurred on India. Immediate impact तो नहीं था, बट इस इन्वेजन के बाद में कंटिन्यूसली वो इन्वेड करते गए, धीरे धीरे करके अटैक करते गए and over a period of time this the invasion intensify हुआ और उसके बाद में decline of Gupta empire over a period of time. Huns annexed many region, north west के बहुत सारे रीजन को इन्होंने एनेक्स किया किस पीरियड में? फिफ्थ से सिक्स सेंचुरी के बीच में, और स्पेशली आफ्टर जब स्कंद गुप्त की मौत हो गई उसके बाद इन्होंने बहुत सारे रीजन को एनेक्स किया।
So the dynasty was distracted, कौन सी डायनेस्टी थी? गुप्ता डायनेस्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Huns invaded India during the reign of Skandagupta. Who among the following Gupta ruler conquered Huns? Skandagupta. The Gupta emperor who defeated the Huns, देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है। Who among the following Gupta ruler defeated Hun? इसका भी आंसर स्कंदगुप्त है। नेक्स्ट है, from which inscription it is known that Skandagupta defeated Huns. ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ से इंफॉर्मेशन पता चली थी? भितारी पिलर इंस्क्रिप्शन से। भितारी पिलर इंस्क्रिप्शन जो हमें मिला है सैदपुर तहसील ऑफ डिस्ट्रिक्ट गाजीपुर, गाजीपुर में जो सैदपुर डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से हमें भितारी पिलर इंस्क्रिप्शन मिला है। इस इंस्क्रिप्शन में डिस्क्राइब है the war between Skandagupta and Huns, and it is noteworthy that the first Indian invasion of Hun took place during the reign of Sak. ये रिपीटेड इन्फॉर्मेशन है जहाँ पे Hun was badly defeated by Skandagupta. याद रखिएगा भितारी पिलर इंस्क्रिप्शन कहाँ पे पाया जाएगा? गाजीपुर, उत्तर प्रदेश में। देखिए स्कंदगुप्त की मौत के बाद में फॉल ऑफ गुप्ता एम्पायर चालू हो गया। Huns attack was one of the reason, but उसके अलावा भी बहुत सारे रीजन थे। इस क्वेश्चन में पूछा गया है there were different causes of the downfall of the Gupta empire, which one of the statement is not the cause. ठीक है, तो हुन तो invasion one of the reason था। ठीक है, सेकेंड है फ्यूडल सेटअप ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, ये हमने पहले भी देखा हुआ है कि फ्यूडेटरी थे गुप्ता के समय पे। Acceptance of Buddhism by later Guptas, and उसके बाद है अरब इन्वेजन। देखिए अरब इन्वेजन जो है वो आंसर नहीं है, क्योंकि जो अरब ने इन्वेड किया था इंडिया को, they started coming to India medieval era में। ठीक है, और गुप्ता पीरियड अभी तक हम एंशिएंट एरा की, एंशिएंट पीरियड की बात कर रहे हैं। So downfall of Gupta, Arab invasion was not one of the reason, it was not the reason. Who is known as Saka conqueror? देखिए साका कॉन्करर कौन थे? चंद्रगुप्त टू या फिर विक्रमादित्य भी बोल सकते हैं। एंड इसके बारे में हमने अच्छे से डिस्कस किया है। बस एक, एक बात मैं बताना भूल गई, वो ये है कि जो उस समय पे जब, जब इन्होंने साका किंगडम को हराया तो उस समय पे जो किंग थे उनका नाम है Rudra Simha three. Rudra Simha three, three in the first decade of fifth century ये वॉर हुआ था जिसमें Saka power was defeated by Chandragupta one Vikramaditya. He adopted the titles Sakari, क्योंकि सा, साका पावर पे इन्होंने जीत किया था इसलिए उन्होंने टाइटल चंद्रगुप्त टू का एक और टाइटल है जो कि है Sakari. And he launch the silver coins, Rupak या रूपका भी बोलते हैं इस ओकेजन पे। इसके साथ साथ विक्रम संवाद का कैलेंडर भी इस डेट से चालू हुआ था। फर्स्ट गुप्ता रूलर जिन्होंने सिल्वर कॉइन इशू किया था, आंसर है Chandragupta two. From the third century AD when the Hun invasion ended the Roman Empire, the Indian merchant relied more and more on which which trade? देखिए थर्ड सेंचुरी तक जो इंडियंस थे हम रिलाई करते थे रोमन एम्पायर पे for all the trades. Third century के बाद में जब रोमन एम्पायर को डिफीट किया हुन्स ने, उसके बाद we were relied on South East Asian trade, जो इंटरनेशनल ट्रेड थे साउथ ईस्ट एशियन से हमने ट्रेड पे रिलाई करने लग गए all the Indian merchants. So when the Hun invasion ended the Roman Empire in third century AD, the Indian merchant relied more and more on the South East Asian trade.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following port was in use for the North Indian trade during the Gupta period? ये हमने स्टैटिक पोर्शन में भी देखा है। इसका आंसर है ताम्रलिप्ति। ताम्रलिप्ति जो कि आप बोल सकते हैं कलकत्ता का पार्ट है, कलकत्ता वाले पोर्ट का पार्ट है करंट डे। वहाँ से हम जनरली ट्रेड राउट हुआ करता था गुप्ता पीरियड में। Which one of the following ports handled the North Indian trade during the Gupta period? Tamralipti. The Tamralipti port in Bengal was a prominent port during the Gupta period. From where, कहाँ कहाँ से ट्रेड किया करते थे इस पोर्ट से? South East Asia, China, Sri Lanka, Java, Sumatra and North India का भी ट्रेड यहीं से हुआ करता था। एंड वेस्ट कोस्ट का ट्रेड कहाँ से करते थे? भिगरू कच्छ या फिर भागरू कच्छ भी बोल सकते हैं, बहरेच, बहरोच में, from where the Gupta ruler use to trade in the western countries. ये देखिए, साउथ ईस्ट के लिए हम ताम्रलिप्ति यहाँ से एंड वेस्ट कोस्ट के लिए यहाँ से भागरू कच्छ। 26 क्वेश्चन हो गए हैं। अभी अप्रॉक्सीमेटली 80 क्वेश्चंस और बचे हैं इस चैप्टर में, जिसको हम सेकंड पार्ट में कवर करेंगे। टिल देन कीप रिवाइजिंग। अगर आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत पड़ेगी तो बिल्कुल शॉर्ट नोट्स बनाइएगा, अदरवाइज अगर आप इन चैप्टर्स को एक या दो बार देख लेते हैं एंड एग्जाम के 10 से 15 दिन पहले एक बार और रिवाइज करते हैं तो I am sure आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोविड का टाइम है, सेफ रहिए, घर पे रहिए। जय हिंद।